नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी webp इमेज को jpg इमेज में कैसे कन्वर्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो friends, जरा यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मेरे पास एक webp इमेज पड़ी हुई है एक्स वाई जेड के नाम से, ठीक है। मैं इस पर राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ अगर आपको चेक करवाऊँ तो देखिए यहाँ पे टाइप ऑफ फाइल में आप देख सकते हैं क्या लिखा है, webp इमेज, ठीक है। मतलब कि जब मैं इस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन करता हूँ तो ये इस तरीके से ब्राउज़र में हमारे ओपन हो जाती है, ठीक है। तो मेरे को इसी webp इमेज को jpg में कन्वर्ट करना है, तो इसे करेंगे कैसे जरा उसको देखिए। सिंपली आपको करना क्या है, गूगल पे आ जाना है और यहाँ गूगल में सर्च करना है webp to jpg converter planet, ठीक है। देख लीजिए सेम टू सेम ऐसा ही आपको यहाँ पे टाइप करना है, ठीक है, और इसे सर्च कर लेना है। जैसे ही सर्च कर लेंगे यहाँ पे आपको पहला वेबसाइट दिख जाएगा converter planet डॉट कॉम का, ठीक है। सिंपली इस पर क्लिक करिएगा webp to jpg free image converter के ऊपर। तो जैसे ही मैंने इस पर क्लिक किया वैसे ही देखिए ये वेबसाइट जो है ओपन होके यहाँ पे आ गई है, ठीक है। सिंपली अब हमें क्या करना है, उस इमेज को यहाँ पे अपलोड करना है जिसको मैं jpg में कन्वर्ट करना चाहता हूँ, ठीक है। तो सिंपली इस पर क्लिक करेंगे अपलोड के बटन पे और देखिए ये रही एक्स वाई ज़ी वाली इमेज डेस्कटॉप पे थी, तो देखिए डेस्कटॉप सेलेक्ट करके आप इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और ओपन के बटन पे क्लिक करिएगा। जैसे ही क्लिक करेंगे देखिए यहाँ पे कन्वर्ट हो रहा है ये, और देख लीजिए सिंपली आपका फाइनली कन्वर्ट हो गया। सिंपल डाउनलोड का बटन दिख जाएगा, डाउनलोड पे क्लिक कर लीजिएगा और देखिए अब ये आपकी जो इमेज है यहाँ नीचे डाउनलोड हो जाएगी, ठीक है। तो चलिए मैं इस इमेज को आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। सिंपल शो ऑल पे मैं क्लिक करता हूँ, शो इन फोल्डर पे क्लिक करता हूँ जहाँ ये डाउनलोड होके आई होगी, ठीक है। सिंपली ये देखिए ये रही इमेज जो डाउनलोड होके आई है डाउनलोड फोल्डर में, ठीक है। राइट क्लिक करता हूँ इसके ऊपर, प्रॉपर्टीज़ में जाता हूँ और ये देखिए यहाँ पे टाइप ऑफ फाइल देख रहे हैं क्या है, jpg फाइल, ठीक है। अब मैं अगर इसे ओपन करूँगा तो ब्राउज़र में ओपन नहीं होगा, बल्कि यहाँ पे फ़ोटो वाला जो आपका एप्लीकेशन होता है विंडोज़ में उसके अंदर ये आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा कि आप किस तरीके से webp इमेज को jpg में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। सो आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for watching our video, have a nice day.